जय हिंद दोस्तों, मैं प्रमोद निषाद आप सभी का स्वागत करता हूं rojgar with Pramod YouTube channel पर। दोस्तों आज हम लोग यहां पर हिंदी का प्रैक्टिस सेट नंबर सात करने वाले हैं। इसके पहले हम लोग छः प्रैक्टिस सेट कर चुके हैं, आप लोग नहीं देखे हैं तो देख लीजिएगा। दोस्तों हम आपका ज़्यादा टाइम व्यतीत नहीं करेंगे, हम तुरंत यहाँ पर चलेंगे यहाँ पर अपने प्रैक्टिस सेट की ओर और, और पहला क्वेश्चन आपकी स्क्रीन पर लेते हैं। उससे पहले मैं आपसे ज़रूर एक रिक्वेस्ट करूँगा दोस्त, अगर आपको वीडियो अच्छा लग रहा हो, कंटेंट इसमें आपको बेहतरीन लग रहे हों, तो आप लोग वीडियो को ज़रूर लाइक कर दीजिएगा और शेयर करिए ताकि सभी लोगों तक इस वीडियो को पहुंचाइए, सब लोग इसका आनंद, इसका लाभ ले सकें दोस्तों। तो चलिए दोस्तों स्टार्ट करते हैं। पहला क्वेश्चन लेते हैं। पहला क्वेश्चन आपके स्क्रीन पर लेते हैं दोस्त। चलिए पहला क्वेश्चन आपके सामने है, स्क्रीन पर है। एक बार दोस्त पढ़ेंगे क्या बोला गया है इस सवाल में। इस प्रश्न में क्या कहा गया है, इसमें कहा गया दिए गए वाक्य में जो रेखांकित खंड है उसको प्रतिस्थापित करने के लिए सबसे उपयुक्त विकल्प का चयन करें। यदि इसे प्रतिस्थापित करने की आवश्यकता नहीं है तो विकल्प किसी बदलाव की आवश्यकता नहीं है का चयन करें। अब देखिए कौन सा विकल्प दिया गया है। बोला गया है कि महा, यहाँ पर कौन सा इसमें वाक्य लिखा गया है, महादेवी जी हिंदी का सुविख्यात कवित्री हैं। महादेवी जी हिंदी का सुविख्यात कवित्री हैं। अगर इसमें बदलाव की आवश्यकता है तो बदलाव करेंगे और नहीं बदलाव की आवश्यकता है तो ये जो डी वाला ऑप्शन है किसी बदलाव की आवश्यकता नहीं है, इसका चयन करेंगे। देखिए महादेवी जी हिंदी का सुविख्यात कवित्री हैं, ये सुटेबल है कि हिंदी का सुविख्यात कवित्री था, हिंदी की सुविख्यात कवित्री थी या हिंदी का सुविख्यात कवित्री थी। बताइए दोस्तों, महादेवी जी हिंदी का सुविख्यात कवित्री थी। यहाँ पर दोस्त जो का यहाँ पर है ये का सूटेबल नहीं है। अगर ये की हो जाएगा तो सेंटेंस बहुत बेहतरीन बैठ जाएगा। हिंद महादेवी जी हिंदी की सुविख्यात कवित्री हैं, हिंदी की सुविख्यात कवित्री हैं, हिंदी की सुविख्यात कवित्री हैं। ये अच्छा लग रहा है, यह सही, ये जो है विकल्प उपयुक्त लग रहा है, तो इसलिए यहाँ पर दोस्त ऑप्शन नंबर बी इसका राइट हो जाएगा। यहाँ पर हिंदी का नहीं हिंदी की करेंगे तो ये सूटेबल हो जाएगा। क्लियर है? एक बार आप पढ़कर इसको अंदाज़ा लगा सकते हैं कि क्या अच्छा होने बैठने वाला है और क्या नहीं बैठने वाला है। क्लियर है दोस्तों? एक बार सभी लोग थम्स अप करेंगे, बताएंगे क्या आपको क्लियर है ये बात। चलिए आगे चलते हैं, अगला क्वेश्चन देखिए। विभूति का पर्यायवाची क्या है? विभूति का दोस्तों पर्यायवाची शब्द आपसे पूछा गया है, जरा बताएंगे कि विभूति का पर्यायवाची क्या है। विभूति का पर्यायवाची क्या है दोस्तों? विभूति का पर्यायवाची शब्द है संपदा। क्या है? संपदा। विभूति का पर्यायवाची शब्द याद रखेंगे, क्या रखेंगे याद? संपदा। और भी होता है अन्य, तो इसको भी याद रखिएगा, ऐश्वर्य होता है, ऐश्वर्य, ठीक है, संपत्ति, संपत्ति, ऐश्वर्य, संपत्ति हो गया, धन भी होता है, धन, धन भी होता है, और विभव भी होता है दोस्तों, विभव, विभव होता है, और तो और यहाँ पर वित्त भी होता है, इसको भी आप लोग याद रखेंगे। ठीक है, ये सब क्या है, विभूति यानी धन का पर्यायवाची कहिए, धन का पर्यायवाची कह सकते हैं, विभूति का पर्यायवाची कह सकते हैं दोस्तों। तो ये सब पर्यायवाची होते हैं। विभूति का पर्यायवाची पूछा जाए तो ऐश्वर्य होता है, संपत्ति होता है, धन होता है, विभव होता है, वित्त होता है, संपदा होता है। ये सभी क्या है, विभूति की पर्यायवाची शब्द होते हैं। इस बात को आप लोग याद रखेंगे। क्लियर है? आगे चलते हैं, अगला क्वेश्चन देखिए। दिए गए वाक्य का वह भाग ज्ञात करें जिसमें कोई त्रुटि है। यदि कोई त्रुटि नहीं है तो कोई त्रुटि नहीं है चुनें। ठीक है, उसे परिश्रम करनी चाहिए, उसे परिश्रम करनी चाहिए और इस तरह अपनी कमी पूरी करनी चाहिए। ये वाक्य बन रहा है उसे उसे परिश्रम करनी चाहिए और इस तरह अपनी कमी पूरी करनी चाहिए। अगर इसमें त्रुटि है तो बताएंगे किसमें त्रुटि है, अगर त्रुटि नहीं है तो इसका हम चयन करेंगे, बताएंगे इसमें किसी चीज़ की त्रुटि है कि नहीं। देखिए अब जो पहला यहाँ पर पहला यहाँ पर जो वाक्य लिखा हुआ है उपवाक्य, इसमें बोला गया देखिए उसे परिश्रम करनी चाहिए, उसे परिश्रम करना चाहिए। ठीक है, उसे परिश्रम करना चाहिए, क्योंकि ये क्या, उसे किसके लिए यूज किया जा रहा है, पुरुष के लिए, तो उसे परिश्रम करना चाहिए होगा। ठीक है भाई, उसे परिश्रम करना चाहिए, तो पहला ही जो वाक्य है वही क्या है, त्रुटिपूर्ण है। पहला ही वाक्य क्या है दोस्तों, त्रुटिपूर्ण है। इस प्रकार से ऑप्शन नंबर डी इसका सही उत्तर हो जाएगा। ठीक है, तो इस प्रकार से आप लोग छांट सकते हैं कौन किसमें त्रुटि है किसमें नहीं है, बता सकते हैं, कोई दिक्कत की बात नहीं होगी। अगला क्वेश्चन लेते हैं। सूर्य जिस पर्वत के पीछे निकलता है, सूर्य जिस पर्वत के पीछे निकलता है, वाक्यांश के लिए एक शब्द होगा। सूर्य जिस पर्वत के पीछे निकलता है, ये जो वाक्यांश लिखा हुआ है इसको एक शब्द में क्या कहेंगे, इसको एक शब्द में क्या कहेंगे दोस्तों, इसको उदयाचल बोलेंगे। क्या बोलेंगे, उदयाचल। कौन सा चल होगा दोस्त, तो आपका जवाब होगा उदयाचल। क्लियर है? एक बार सभी लोग बताएंगे क्या इसमें कोई दिक्कत परेशानी है।
क्या इसमें कोई समस्या है बताइए दोस्तों। तो इसका उत्तर क्या हो जाएगा? उदयाचल। उदयाचल क्या होता है दोस्तों? पूरब दिशा में स्थित उस पर्वत को कहते हैं जहां से सूर्योदय होता है, उसको उदयाचल बोल, बोलते हैं। ठीक है, उदयाचल होता है, कोई दिक्कत। ये है अस्ताचल। अस्ताचल, अस्ताचल मतलब होता है अंत, मतलब सूर्यास्त, यानी पश्चिम दिशा में स्थित वह पर्वत है जिसके पीछे सूर्य सूर्यास्त होना हो, होता होता है यहाँ पर। ठीक है, उसको अस्ताचल बोलते हैं। क्लियर है। तो यहाँ पर पूछा है सूर्य जिस पर्वत के पीछे निकलता है उसको क्या बोलेंगे? उदयाचल। क्लियर है भाई, बताएंगे। अगर छिपता है कहता तो क्या होता है इसका उत्तर? अस्ताचल। अगला क्वेश्चन देखेंगे, दिए गए शब्द का समानार्थी शब्द बताइए। सरस्वती, इसका समानार्थी शब्द यहाँ पर आपको बताने हैं। सरस्वती का समानार्थी शब्द यहाँ पर आपको बताना है। समानार्थी क्या होता है दोस्तों? समान अर्थ वाले अर्थात पर्यायवाची। समान अर्थ वाले अर्थात क्या होता है? पर्यायवाची शब्द होता है। तो सरस्वती शारदा को शारदा कहते हैं, सरस्वती को शारदा भी कहते हैं। तो इसका उत्तर क्या हो जाएगा? Option number A. Option number A Saraswati का समानार्थी शब्द हो जाएगा। समानार्थी मतलब क्या होता है? पर्यायवाची शब्द होता है। तो और भी इसके समानार्थी शब्द होंगे, मतलब इसके सरस्वती के पर्यायवाची शब्द बहुत सारे होते हैं, इसको भी आप लोग याद रखेंगे। शारदा तो इसका उत्तर हो गया, क्लियर है। यही अन्य इसका समानार्थी शब्द याद रखेंगे, भारती, भारती, ठीक है, बागेश्वरी, वागेश्वरी, वागेश्वरी, क्लियर है, वागेश्वरी हो गया। और तो और ज्ञानदा भी होता है, ज्ञानदा, ज्ञानदा, ठीक है। और हंस वाहिनी, क्योंकि सरस्वती माता हंस हंस पर हंस पर सवार होती हैं, तो इसलिए इनको हंस वाहिनी भी बोलते हैं, हंस वाहिनी, हंस वाहिनी भी कहा जाता है, हंस वाहिनी यहाँ पर छोटा सा, ठीक है। ये और क्या कहते हैं? महाश्वेता भी कहते हैं इनको, महाश्वेता, महाश्वेता भी बोलते हैं, ठीक है भाई। बीड़ा पाणी बोलते हैं, बीड़ा पाणी, बीड़ा पाणी का मतलब क्या हो जाएगा? बीड़ा को धारण करने वाली, बीड़ा पाणी, बीड़ा पाणी मतलब बीड़ा को धारण, बीड़ा पाणी मतलब बीड़ा को धारण करने वाली, क्योंकि बीड़ा को धारण करती हैं। तो ये सब क्या है? सरस्वती की क्या है दोस्तों? ये पर्यायवाची शब्द हैं और वही क्या होता है? समानार्थी शब्द हो कहलाता है। क्लियर है? इस बात को आप लोग याद रखेंगे, नोट कर लेंगे। अगला क्वेश्चन देखते हैं, निम्नलिखित में से शुद्ध वर्तनी वाला कौन शब्द कौन सा है? शुद्ध वर्तनी वाला शब्द यहाँ पर आपको बताने हैं कि शुद्ध वर्तनी वाला शब्द कौन सा है।
देखिए शुद्ध वर्तनी वाला शब्द यहाँ पर कौन सा हो जाएगा? तो शुद्ध वर्तनी वाला शब्द यहाँ पर दोस्तों पुण्य हो जाएगा, जो कि ऑप्शन नंबर ए इसका राइट हो जाएगा। क्लियर है? ऑप्शन नंबर ए इस प्रश्न का बिल्कुल सही उत्तर हो जाएगा, पुण्य। पुण्य ऐसे लिखा जाता है, ये सब क्या है, गलत है। ठीक है, पुण्य दोस्तों इस प्रकार से लिखा जाता है। ठीक है, तो इस बात को आप लोग याद रखेंगे। शुद्ध वर्तनी वाला आता है पेपर में तो आप लोग ऐसे आप लोग इसको याद रखेंगे। बहुत सारे शब्द देख लेंगे दोस्तों। ठीक है, चलिए, ऐसी कौन सी दो मात्राएं हैं जिनका प्रयोग तो किया जाता है किंतु उनका समावेश स्वर में नहीं किया जाता? ऐसे दो मात्राएं हैं जिनका प्रयोग तो किया जाता है किंतु उनका समावेश स्वर में नहीं किया जाता है। ऐसे कौन सी दो मात्राएं हैं? तो ये दो मात्राएं देखिए, अ, आ और ई, ये जो हम इसको हम लोग स्वर में प्रयोग करते हैं, री उ का भी स्वर में प्रयोग करते हैं, अ आ का प्रयोग करते हैं। ठीक है, यहाँ पर दोस्तों यहाँ पर मिस्टेक है, थोड़ा सा इसको देख लेंगे इस, वा, इस वाले विकल्प को। क्लियर है? लेकिन दोस्त अंग और अह जो होते हैं इसको हम लोग इसको हम लोग स्वर में स्वर में नहीं किया जाता है समावेशन। ठीक है, स्वर में समावेशन हम लोग इसको नहीं करते हैं, किसको? अंग और अह को। क्लियर है भाई? अंग और अह को स्वर में समावेशन नहीं करते हैं, इस बात में दिक्कत नहीं होनी चाहिए। चलिए अगला प्रश्न देखते हैं। अच्छा दोस्त जरा बताएंगे, इसमें यहाँ पर हमने क लिखा है, तो क को अगर हम स्वर रहित बनाते हैं तो कैसे बनाएंगे? क को स्वर रहित बनाएंगे मतलब स्वर न हो इसमें। अभी देखिए जब बोलेंगे क, क बोलेंगे तो लास्ट में एक ध्वनि आएगी अ की, तो अगर हम इसको स्वर रहित बनाते हैं तो इसको कैसे बनाएंगे हम? देखिए क में हलंत लगाते हैं और प्लस अ को अलग कर देंगे। अब ये जो क हो गया यह स्वर रहित हो गया क्योंकि इसमें से क्या है, अ निकल गया बाहर। क्लियर है? इसी प्रकार अगर आपको ग को स्वर रहित बनाना है तो कैसे बनाएंगे जरा बताएंगे आप लोग कमेंट करके। ठीक है, ज को स्वर रहित बनाना है तो कैसे बनाएंगे आप लोग कमेंट करके बताएंगे। चलिए, उल्लंघन का सही संधि विच्छेद क्या है? उल्लंघन जो है दोस्त यहाँ पर लिखा हुआ है उल्लंघन, इसका सही संधि विच्छेद क्या है यह आपसे पूछा गया है। उल्लंघन का सही संधि विच्छेद क्या है? उल्लंघन का सही संधि विच्छेद क्या है? तो उल्लंघन है दोस्त, उल्लंघन है, देखिए उल्लंघन है तो इसका सही संधि विच्छेद क्या हो जाएगा? उतधन लंघन। क्या हो जाएगा? उतधन लंघन। उतधन लंघन इसका सही संधि विच्छेद हो जाएगा। उतधन लंघन इसका सही संधि विच्छेद हो जाएगा। अब जरा आप लोग कमेंट करके बताएंगे कि इसमें कौन सी संधि है, इसमें कौन सी संधि है। संधि तीन होती हैं दोस्तों, एक होता है स्वर संधि, एक होता है व्यंजन संधि, एक होता है विसर्ग संधि। तीन संधियां होती हैं। तो उल्लंघन में कौन सी संधि है? उल्लंघन में दोस्तों कौन सी संधि है बताएंगे आप लोग, कमेंट करके बताएंगे। उल्लंघन में दोस्त यहाँ पर व्यंजन संधि है। कौन सी संधि है?
व्यंजन संधि है। ठीक है, उल्लंघन में क्या कौन सी संधि है? तो आपका जवाब होगा व्यंजन संधि है। क्लियर है। आइए कुछ संधि से संबंधित हम कुछ महत्वपूर्ण बातों पर यहाँ पर चर्चा कर लेते हैं। जैसे दोस्तों याद रखेंगे, यहाँ पर अगर अ, एक अ है और आ है, ठीक है, ये एक परिवार के इसको हम लोग मानेंगे, इसको परिवार का नाम दे देंगे ए। क्लियर। इसी प्रकार ई ई ई ई उ उ उ उ और री, इसको एक परिवार के सदस्य मानेंगे, इसका परिवार का नाम क्या दे देंगे? बी दे देंगे। ठीक है, इसी प्रकार ए ऐ ओ औ, ये एक परिवार के सदस्य हो जाएंगे। ठीक है, ये परिवार का नाम क्या है? सी हो जाएगा। क्लियर है, इस परिवार का नाम क्या दे देंगे? सी दे देंगे। ठीक है, अब देखिए, अब यहाँ पर अगर ए परिवार ए परिवार ए परिवार वाले मिलते हैं या बी बी परिवार वाले मिलते हैं, बी प्लस बी यानी बी बी परिवार वाले मिलते हैं, तो ये संधि कौन सी हो जाएगी? ये संधि हो जाएगी दोस्तों स्वर संधि, स्वर संधि। ठीक है, ये स्वर संधि हो जाएगी। अगर ए परिवार के साथ बी परिवार वाला मिलता है तब ये कौन सी संधि हो जाएगी? ये गुण संधि हो जाएगी। ठीक है, अगर ए परिवार के साथ सी परिवार वाला आता है तब ये कौन सी संधि हो जाएगी? तब ये दोस्तों वृद्धि संधि हो जाएगी। ठीक है, इसी प्रकार अगर बी परिवार के साथ चाहे ए मिले, ए परिवार आए या सी परिवार आए, तब ये कौन सी संधि हो जाएगी? तब ये संधि हो जाएगी यण। ठीक है, यण संधि हो जाएगी। और अगर अगर सी परिवार के साथ सी परिवार के साथ चाहे ए परिवार का कोई सदस्य आए या बी परिवार का कोई सदस्य आए, तब यहाँ पर कौन सी संधि हो जाएगी? अयादि, अयादि संधि। ठीक है, तो ये सब बातें हैं दोस्तों, बहुत ही इंपॉर्टेंट चीज़ें हैं। इस बात को आप लोग नोट कर लेंगे अपने कॉपी में और उतार लेंगे, छाप लेंगे दोस्तों। ठीक है, कोई समस्या हो तो बता सकते हैं, इस बात को आप लोग नोट कर लेंगे, कोई दिक्कत नहीं होगी। आगे हम लोग बढ़ते हैं अगले क्वेश्चन की ओर। अगला क्वेश्चन लेते हैं, यहाँ पर देखिए, उपसर्ग का प्रयोग होता है। उपसर्ग जो होता है दोस्तों उसका प्रयोग कहाँ करते हैं? शब्द के आदि में, आदि माने अंत में करते हैं, या शब्द के मध्य में करते हैं, या शब्द के अंत में करते हैं, या फिर इनमें से कोई नहीं बताएंगे। सॉरी दोस्तों, आदि मतलब पहले होता है, आदि मतलब पहले। शब्द के आदि में यानी शब्द के पहले उपसर्ग का प्रयोग करते हैं या मध्य में कि अंत में, तो उपसर्ग दोस्तों हमेशा शब्द के पहले लगता है, तो इसलिए ऑप्शन नंबर ए इसका बिल्कुल सही उत्तर हो जाएगा। ऑप्शन नंबर ए इसका राइट आंसर हो जाएगा। इस बात को आप लोग याद रखेंगे दोस्तों, इस बात को आप लोग याद रखेंगे। कोई दिक्कत परेशानी हो तो बताइए, ठीक है, इसमें कोई दिक्कत हो बताइए। चलिए अगला प्रश्न लेते हैं। राजपुत्र में कौन सा समास है? राजपुत्र में दोस्तों कौन सा समास है? राजपुत्र में कौन सा समास है? राजा का पुत्र, राजा का पुत्र क्या है यहाँ पर? राजा का पुत्र, राजपुत्र मतलब राजा का पुत्र, यहाँ पर का क्या है? एक कारक विभक्ति है, ठीक है। ये तत्पुरुष समास हो जाएगा दोस्तों, तत्पुरुष समास है, तो ऑप्शन नंबर ए इसका राइट आंसर हो जाएगा, तत्पुरुष समास। कोई दिक्कत? अगला प्रश्न, अन्वेषण का शुद्ध है संधि विच्छेद है। अन्वेषण का अगर शुद्ध संधि विच्छेद करते हैं तो क्या हो जाएगा? अन्वेषण का दोस्तों संधि विच्छेद क्या होगा बताएंगे दोस्त? अन्वेषण का संधि विच्छेद क्या होगा? अन्वेषण का संधि विच्छेद क्या होगा दोस्त? तो देखिए अन्वेषण का संधि विच्छेद होता है अनुधन एषण। क्या होता है? अनुधन एषण। अनुधन एषण यानी ऑप्शन नंबर डी इसका राइट आंसर हो जाएगा, अनुधन एषण। क्लियर है? अभी अभी हमने फैमिली के बारे में बात किया है दोस्तों, हमने अभी अभी फैमिली के बारे में बात किया है। तो यहाँ पर आप देखेंगे, यहाँ पर क्या है, यहाँ पर क्या आ रहा है, यहाँ पर अन्वेषण को जब आप देखेंगे तो यहाँ पर आधा नौ आ रहा है, बस आधे नौ को पकड़ लेना है। या एक बात और यहाँ से आप लोग नोट कर लेंगे अपने कॉपी में। देखिए अगर अगर दोस्तों, अगर कभी भी, अगर दोस्त कभी भी य, य, व और र इसके पहले अगर आधा अक्षर है, आधा अक्षर है, ठीक है, आधा अक्षर है, तो करना क्या है, इस आधे अक्षर को पूरा कर देना है। क्या कर देना है इसको, इसको पूरा कर देंगे, पूरा ले लेंगे, आधे अक्षर को पूरा लेंगे। य का दोस्त क्या बन जाता है, य का ई, ई बन जाता है, ठीक है। व का क्या हो जाता है, तो व का दोस्तों उ, उ हो जाता है, उ, उ।
र का क्या हो जाता है, तो र का री हो जाता है। क्लियर है, र का क्या हो जाता है, री हो जाता है। ठीक है, अब देखिए यहाँ पर गौर करिएगा दोस्त, यहाँ पर गौर करिएगा। जैसे अगर हम कह दें, जैसे दोस्त अगर हम कह दें, अभी यहाँ पर क्या था, अन्वेषण था, ठीक है, अन्वेषण, क्लियर। अभी क्या था यहाँ पर, अन्वेषण था। तो अन्वेषण में दोस्तों यहाँ पर इसका संधि विच्छेद करेंगे तो कैसे होगा, अन्वेषण, ठीक है, इस प्रकार से। तो ये जो न है इसको पूरा कर देंगे, ये न है जो दोस्त है इसको क्या कर देंगे, पूरा कर देंगे, तो क्या हो जाएगा, अन, अन। वह है, वह क्या हो जाता है, वह का क्या होता है, ऊ का मात्रा, तो छोटा ऊ लगा देंगे। छोटा ऊ लगेगा कि बड़ा ऊ होगा ये तो आप लिखने से पता कर लेंगे, बड़ा ऊ करेंगे तो अच्छा नहीं है, ठीक है, छोटा ऊ लगाएंगे तब इसका सूटेबल होगा। तो छोटा ऊ लगा देंगे यहाँ पर, अनु हो गया, धन, अनुधन, अनुधन। अब यहाँ पर क्या हो जाएगा, एषण, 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 क्लियर है। तो अनुधन एषण हो जाएगा अन्वेषण का संधि विच्छेद, ठीक है भाई। अनुधन एषण क्या हो जाएगा, इसका संधि विच्छेद हो जाएगा। उम्मीद करता हूं कि आपको समझ में आ गया होगा। एक और उदाहरण लेते हैं, चलिए एक और उदाहरण लेते हैं दोस्त, बताएंगे यहाँ पर एक और उदाहरण आपके सामने ले रहे हैं, ज़रा बताएंगे इसका क्या होगा। जैसे हम कह दें यहाँ पर अत्यधिक, अत्यधिक, अब अत्यधिक का संधि विच्छेद करना है तो अत्यधिक का संधि विच्छेद कैसे करेंगे, अत्यधिक का संधि विच्छेद आपको यहाँ पर करना है। तो देखेंगे आप जो आधा अक्षर है इसको पूरा ले लेंगे, इसको क्या कर देंगे, पूरा कर देंगे, तो क्या हो जाएगा, अत, अत हो जाएगा, ठीक है। अब यह है, अभी अभी हमने क्या बताया, यह के क्या होता है, ई ई हो जाता है, चाहे छोटी ई या बड़ी ई। तो छोटी ई लगाएंगे, बड़ी ई तो सूटेबल नहीं है, तो क्या हो जाएगा यह अति, ठीक है। यह का क्या हो गया, ई का हो, ई हो गया, अति धन, धन, धन क्या हो जाएगा दोस्त, प्लस अधिक, ठीक है। तो अत्यधिक का यह हो जाएगा संधि विच्छेद। तो इस प्रकार से आप कर सकते हैं। तो आप लोग जरा बता दीजिए, अगर समझ गए हैं तो जरा बताएंगे इत्यादि का क्या हो जाएगा, इत्यादि का संधि विच्छेद क्या होगा, इत्यादि का बताइए। और यहाँ पर इत्यादि के साथ साथ प्रत्येक का बताइए, प्रत्येक का बताइए, प्रत्येक का बताइए, और अत्याचार का बताइए क्या होगा, अत्याचार का क्या होगा। अच्छा दोस्त, ये जो हम लोग अभी सीखे हैं ये एक ही संधि के लिए है, अभी हमने आपको बताया ही नहीं। ये जो सं, ये किस संधि के लिए है, तो यहाँ पर आप लोग नोट कर लेंगे। ये संधि कौन सा है, तो ये यण संधि के लिए है। कौन सी संधि के लिए है दोस्त, यण संधि, ठीक है। यह यण संधि के लिए है, यण संधि के लिए है, ठीक है।
तो यहाँ पर दोस्त जो हमने पूछा है कि इसमें अनु अन्वेषण में कौन सी संधि है, तो यहाँ पर कौन सी संधि हो जाएगी? यण संधि। ठीक है, यण संधि, इसमें यण संधि है। तो ये जो हमने यहाँ पर आपको दिया है इसका आप लोग संधि विच्छेद करके बताएंगे। देख अगला क्वेश्चन देखते हैं। देखिए अगला प्रश्न है, अगला प्रश्न आपके सामने यहाँ पर है दोस्तों, गिलास में थोड़ा दूध है, गिलास में थोड़ा दूध है, वाक्य में रेखांकित शब्द विशेषण के किस भेद के अंतर्गत आता है। अब यहाँ पर दोस्तों रेखांकित किया गया है, इसमें नहीं किया गया है, मिस्टेक हो गया है। ठीक है, तो यहाँ पर जो थोड़ा है, ये थोड़ा के साथ यहाँ पर क्या है, रेखांकित शब्द किया गया है। तो इसमें आपको बताना है कि जो थोड़ा शब्द है ये कैसा विशेषण है, किस प्रकार का विशेषण के अंतर्गत आता है। तो थोड़ा शब्द किसके अंतर्गत आता है, या परिमाणवाचक के अंतर्गत आता है। ऑप्शन नंबर ए इसका राइट आंसर हो जाएगा। ठीक है भाई, ऑप्शन नंबर ए इसका राइट आंसर हो जाएगा। अगला प्रश्न है, निम्नांकित में कौन सा शब्द मछली का पर्याय है, यानी मछली का पर्यायवाची बताना है। यहाँ पर मछली का पर्याय बताना है दोस्त। तो मछली का पर्याय क्या हो जाएगा, एक बार बताएंगे दोस्त। मछली का पर्याय क्या हो जाएगा? झस। क्या हो जाएगा? झस। मछली का पर्याय क्या हो जाएगा? तो झस हो जाएगा। ठीक है, बताएंगे एक बार। तो अगला प्रश्न है, कौन सा शब्द ऐहिक शब्द का विलोम है? ऐहिक शब्द का विलोम है, बताएंगे ऐहिक शब्द का विलोम कौन सा है? तो पारलौकिक है। कौन सा लौकिक है दोस्तों? पारलौकिक, इसका राइट आंसर हो जाएगा। ऐहिक शब्द का विलोम क्या है? पारलौकिक है। क्लियर है। अगला प्रश्न है, चीर, चीर, एक चीर पर छोटी की मात्रा है, एक चीर पर बड़ी की मात्रा है, तो इसका अर्थ क्या होता है? चीर जो है इसका अर्थ क्या होता है दोस्त? देखिए छोटी ई की मात्रा है तो उस चीर का मतलब होता है पुराना, और बड़ी ई का मात्रा है चीर, इसका मतलब होता है कपड़ा। तो ऑप्शन नंबर सी इसका सही उत्तर हो जाएगा। ठीक है, चलिए, जंगल में लगने वाले आग को क्या कहते हैं दोस्त? जो आग जंगल में लगता है उस ज, उस आग को क्या कहते हैं? उसको जठराग्नि कहते हैं। क्या कहते हैं? सॉरी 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 दोस्तों, यहाँ पर यहाँ पर मिस्टेक हो गया है। ऑप्शन नंबर बी सही है। यहाँ पर देखिए बी वाला ये ऑप्शन है। क्लियर है। दावानल कहते हैं। क्या बोलते हैं? दावानल बोलते हैं दोस्तों। जंगल में लगने वाले आग को दावानल बोलते हैं। पेट में जो आग लगता है उसको जठराग्नि बोलते हैं। ठीक है, उसको क्या बोलते हैं? जठराग्नि बोलते हैं। क्लियर है भाई? एक बार बताएंगे दोस्त, कोई दिक्कत परेशानी? एक बार बताएंगे, कोई दिक्कत परेशानी?
देखिए यहाँ पर बड़वा नल भी लिया है, दिया हुआ है। तो बड़वा नल क्या होता है? जो आग जो आग समुद्र में लगती है उसको बड़वा नल बोलते हैं, और वन में जो आग लगते हैं उसको वनाग्नि बोलते हैं। क्लियर है? चलिए, तो यहाँ पर इसका उत्तर क्या जाएगा? जंगल में लगने वाली आग को क्या कहते हैं? दावानल बोलते हैं, ऑप्शन नंबर बी। हालांकि देखिए यहाँ पर सी रहना चाहिए था, बी हो गया है, मिस्टेक हो गया, कोई दिक्कत की बात नहीं है। चलिए अगला प्रश्न है, अगला प्रश्न है यहाँ पर, वह आई हो, वह आई हो तो मेरी चिट्ठी उसे दे देना। कौन सा काल है? वह आई हो तो मेरी चिट्ठी क्या कर देना, उसे दे देना। इसमें कौन सा काल है बताएंगे एक बार, इसमें कौन सा काल है? ये दोस्त नहीं है, ठीक है, ये नहीं है। चलिए, वह आई हो तो उसे मेरी चिट्ठी दे देना, वह आई हो तो उसे मेरी चिट्ठी दे देना। अब ये देखिए, इस ये इस वर्तमान की बात कर रहा है, वर्तमान में किसका वर्तमान, इस संभावना जता रहा है दोस्तों, संभावना है कि वह आई हो तो मेरी चिट्ठी दे देना, तो इसलिए यहाँ पर संभाव्य वर्तमान काल हो जाएगा। कौन सा वर्तमान काल होगा? संभाव्य वर्तमान काल हो जाएगा। क्लियर है? चलिए अगला प्रश्न देखते हैं। यहाँ पर देखिए, इसी में अगला प्रश्न भी यहाँ पर ले लिया गया है, ठीक है। अठारहवां क्वेश्चन भी यहीं पर है आपके सामने। चलिए बात यहाँ पर दिया है कि वचन की दृष्टि से कौन सा थोड़ा सही नहीं है, सॉरी जोड़ा सही नहीं है। वचन की दृष्टि से कौन सा जोड़ा इसमें सही नहीं है? वचन की दृष्टि से कौन सा जोड़ा इसमें सही नहीं है दोस्तों, आपको बताना है। देखिए लता का क्या होता है? लताएं होता है, सही है। घोड़ा का घोड़े होता है, सही है। किताब का किताबें होता है, सही है। सखी का सखियाँ होता है, नहीं, सखी का सखिया नहीं होता है, यही इसमें क्या है, गलत है। तो इसलिए इसमें कौन सा जोड़ा सही नहीं है? Option number D, option number D इसमें सही नहीं है। क्लियर है? बताएंगे एक बार, इसमें कोई दिक्कत परेशानी है दोस्तों? एक बार दोस्त आप सभी लोग बताएंगे इसमें कोई दिक्कत परेशानी है। देखिए होता क्या है, सखिया ऐसे होता है, छोटी की मात्रा हो जाती है, इसलिए इसमें गलत है, ठीक है, ऐसे होता है, इसलिए यह क्या है, गलत है। ऑप्शन नंबर डी इसका सही है। अगला प्रश्न देखेंगे, प्रश्न नंबर उन्नीस, ठीक समय पर आ जाना कौन सा कारक है? ठीक समय पर आ जाना, समय पर, ये पर किसका यह है, पर परसर्ग होता है, कारक विभक्ति किसकी होती है पर, यह होता है अधिकरण का, तो ऑप्शन नंबर डी इसका सही उत्तर है। क्लियर? चलिए, एक गाय, दो घोड़े और एक बकरी मैदान में चर रहे हैं, शुद्ध वाक्य चुनिए। देखिए लिखा हुआ कि एक गाय, दो घोड़े और एक बकरी मैदान में चर रहे हैं, शुद्ध वाक्य चुनिए। तो शुद्ध वाक्य क्या होगा यह आपको बताने हैं।
एक गाय, दो घोड़े और एक बकरी मैदान में चर रहे हैं, चर रहे हैं। यहाँ पर चंद्रबिंदी लगा हुआ है, यहाँ बिंदी लगा हुआ है, इसका मतलब बहुवचन में चल रहा है। एक गाय, दो घोड़े और एक बकरी मैदान में चर रही हैं, चर रही हैं दोस्तों, ये सही होना चाहिए, इसलिए ऑप्शन नंबर बी क्या होगा, इसका बिल्कुल सही उत्तर। ठीक है, चर रही हैं। बकरी क्या होता है, स्त्रीलिंग। ठीक है, तो बकरी मैदान में चर रहा है नहीं, चर रहे हैं नहीं, चर रही हैं, चर रही हैं। ठीक है, ऑप्शन नंबर बी इसका सही उत्तर है। ठीक है, चलिए अगला प्रश्न है, छत्तीसगढ़ी किस भाषा की बोली है? छत्तीसगढ़ी किस भाषा की बोली है, यहाँ पर आपको बताने हैं। बताइए छत्तीसगढ़ी किस भाषा की बोली है? तो पूर्वी हिंदी है दोस्तों छत्तीसगढ़ी। ठीक है, कौन सी हिंदी है? तो पूर्वी हिंदी है छत्तीसगढ़ी। निम्न में निम्न में से स्त्रीलिंग शब्द कुछ पहचानिए। ये जो शब्द लिखा हुआ है इसमें आपको स्त्रीलिंग शब्द पहचानना है। देखिए स्त्रीलिंग शब्द की पहचान कैसे करेंगे? कसी कसीदाकार, कसीदाकार अच्छा या अच्छी लगा के चेक कर सकते हैं। ठीक है, जुर्राब है, जुराब अच्छा होता है, अच्छी होती है। पजामा है और कच्छा है। बताएंगे इसमें कौन सा स्त्रीलिंग शब्द है, इसमें कौन सा स्त्रीलिंग शब्द है? इसमें दोस्त स्त्रीलिंग शब्द कौन सा हो जाएगा? जुर्राब। जुर्राब जो है अच्छी होती है। ठीक है, तो ये क्या है, स्त्रीलिंग शब्द हो जाएगा। क्लियर। अगला प्रश्न, निम्नलिखित में से गेहूं का तत्सम शब्द कौन सा है? गेहूं क्या है? तद्भव शब्द है। इसका तत्सम शब्द क्या हो जाएगा? गोधूम। क्या होगा दोस्त? गोधूम होगा, ऑप्शन नंबर बी। गेहूं का क्या हो जाएगा? गोधूम। ठीक है, अगला प्रश्न, किस रस को रसराज कहा जाता है? बताएंगे दोस्त एक बार कि किस रस को रसराज के नाम से भी जाना जाता है। एक बार बताएंगे रसराज किस रस को कहते हैं दोस्त? तो रसराज बोलते हैं श्रृंगार रस को, ऑप्शन नंबर सी सही है। श्रृंगार रस को दोस्त यहाँ पर रसराज भी कहा जाता है, इस बात को आप लोग याद रखेंगे। अगला प्रश्न लेते हैं, चीर जीवो जो जोरी जूरे क्यों न स्नेह गंभीर को को घटी ए वृषभानुजावे हलधर के वीर में कौन सा अलंकार है? इसमें अलंकार आपको बताने हैं। 25 नंबर क्वेश्चन आपके सामने है, बताएंगे इसमें कौन सा अलंकार है। इसमें 25 नंबर क्वेश्चन जो है दोस्त आपके स्क्रीन पर, इसमें अलंकार पूछा गया है, तो एक बार आप सभी लोग बताएंगे कि इसमें कौन सा अलंकार है। एक बार दोस्त सभी लोग बताएंगे इसमें कौन सा अलंकार है, कौन सा अलंकार है दोस्त, एक बार बताइए आप सभी लोग। तो यहाँ पर दोस्तों आप देख रहे हैं इसमें श्लेष अलंकार है, ऑप्शन नंबर सी। ठीक है, इसमें श्लेष अलंकार है, ऑप्शन नंबर सी।
कोई दिक्कत बताएंगे एक बार, सभी बताएंगे, कोई दिक्कत इसमें? चलिए अगला प्रश्न है, काशी नागरिक प्रचारिणी सभा की स्थापना किस वर्ष हुई थी? काशी नागरिक काशी नागरिक प्रचारिणी सभा की स्थापना कब हुआ था? ये कब हुआ था दोस्तों? ये हुआ था अट्ठारह सौ तिरानवे में। एक बार देखिए किसमें है, अट्ठारह सौ तिरानवे, ऑप्शन नंबर ए में है। ठीक है, तो काशी नागरिक प्रचारिणी सभा की स्थापना कब हुआ था? अट्ठारह सौ तिरानवे, ऑप्शन नंबर ए इसका सही है। लेकिन दोस्त ये किसने किया था? तो याद रखेंगे श्याम सुंदर दास जी और राम नारायण मिश्र तथा शिव कुमार सिंह ने मिलकर तीनों लोग नागरिक प्रचारिणी सभा की स्थापना किए थे। क्लियर? एक बार बताएंगे दोस्त, हिंदी की जो लिपि है, हिंदी भाषा की लिपि है, कौन सी लिपि है? हिंदी की लिपि क्या है? हिंदी भाषा की लिपि क्या है? हिंदी की लिपि, हिंदी की लिपि आप लोग बताएंगे एक बार कमेंट बॉक्स में क्या है। चलिए, दिए गए विकल्पों में से सही का चयन कर रिक्त स्थान भरिए। इंडोनेशिया में एक बार फिर ज्वालामुखी ने बर्फ बरपाया है। इसमें दोस्तों ने के बाद क्या है, यहाँ पर ने के बाद एक खाली स्थान है, तो ने के बाद जो खाली स्थान उसमें आपको भरना है। तो क्या हो जाएगा यहाँ पर, एक बार बताएंगे सभी दोस्त क्या होगा यहाँ पर, खाली स्थान के स्थान खाली स्थान पर कौन सा शब्द भरा जाएगा यहाँ पर क्या है? इंडोनेशिया में एक बार फिर ज्वालामुखी ने डॉट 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 बरपाया है। क्या बरपाया भैया? यहाँ पर क्या होगा सही उत्तर बताएंगे एक बार। यहाँ पर कहर, क्या बरपाया है? तो कहर बरपाया है। क्लियर है? ऑप्शन नंबर ए इसका सही उत्तर हो जाएगा। अगला प्रश्न, अभी जो प्रश्न है दोस्तों 28 से लेकर 32 तक है, ये जो है गद्य गद्यांश है, तो एक बार आप लोग गद्यांश को पढ़ेंगे, पढ़ने के बाद इससे रिलेटेड क्वेश्चन पूछे गए हैं उसका जवाब आपको देना है। तो एक बार पढ़ते हैं पहले। सारा संसार नीले गगन के तले अनंत काल में रहता आया है, हम थोड़ी दूरी पर ही देखते हैं क्षैतिज तक जहां धरती और आकाश हमें मिलते दिखाई देते हैं, लेकिन जब हम वहां पहुंचते हैं तो यह नज़ारा आगे खिसकता चला जाता है और इस नज़ारे का कोई और छोर हमें नहीं दिखाई देता है। ठीक इसी तरह हमारा जीवन भी है। जिंदगी की न जाने कितनी उप, उपमाएं दी जा चुकी हैं, लेकिन कोई भी उपमा पूर्ण पूर्ण नहीं मानी गई, क्योंकि जिंदगी जिंदगी के इतने पक्ष हैं कि कोई भी उपमा उस पर पूरी तरह फिट नहीं बैठती। बर्नार्ड शॉ जीवन को एक खुली किताब मानते थे और ये भी मानते थे कि सभी जीवों को समान रूप से जीने का हक है।
ठीक है, वह चाहते थे कि इंसान अपने स्वार्थ में अंधा होकर किसी दूसरे जीव के आने का हक न मारे। यदि इंसान ऐसा करता है तो यह बहुत बड़ा अन्याय है। हमारे विचार स्वाभाविक रूप से एक दूसरे से मेल नहीं खाते हैं, लेकिन इसका मतलब यह नहीं होता कि हम दूसरों को उन उसके जीने के हक से वंचित कर दें। ये खुल यह खुला आसमान, यह प्रकृति और यह पूरा भूमंडल हमें दरअसल यही बात बता रहा है कि हाथी से लेकर चींटी तक सभी को समान रूप से जीवन बिताने का हक है। जिस जिस तरह से खुले आसमान के नीचे हर प्राणी बिना किसी डर के जीने, श्वास लेने का अधिकारी है, उसी तरह मानव मात्र का स्व स्वभाव भी होना चाहिए कि वह अपने जीने के साथ दूसरों के उनके जीने का हक न छीने। यह आसमान हमें वह अपने जीने के हमें जिस तरह से भय से छुटकारा दिलाता है, उसी तरह हमें उसी तरह से हमें भी मानव जाति से इतर इतर जीवों को डर से छुटकारा दिलाने दिलाकर उन्हें जीने के लिए पूरा अवसर देना चाहिए। ठीक है, दूसरे दूसरों के जीने के हक को छीनने से बड़ा अपराध या पाप कुछ नहीं हो सकता। अब यहाँ पर आपने पैसेज पढ़ लिया, नीचे आपके यहाँ पर क्वेश्चन दिया गया है, इसके विकल्प तीन विकल्प अगले स्लाइड पे मिलेंगे। देखिए कहा बोला है, क्षितिज किसे कहते हैं? क्षितिज किसे कहते हैं? क्षितिज किसे कहते हैं दोस्तों? अट्ठाईसवां क्वेश्चन है आपके सामने। क्षितिज किसे कहते हैं? देखिए, जहाँ धरती और आकाश आपस में आस पास होते हैं उसे बोलते हैं, या जहाँ तक धरती दिखाई पड़ती है, जहाँ से धरती और आकाश दिखाई पड़ते हैं, जहाँ धरती आसमान मिले हुए दिखाई देते हैं। तो जहाँ धरती और आसमान मिले हुए दिखाई देते हैं उसको क्षितिज कहते हैं। ठीक है, ऑप्शन नंबर यहाँ पर डी सही है। अगला प्रश्न है, यदि किसी का और छोर नहीं है तो उसका सिरा नहीं मिलता, उसकी सीमा नहीं मिलता नहीं है, उसका विस्तार अधिक है, उसे बहुत से सिरे हैं, उसके बहुत से सिरे हैं। तो क्या हो जाएगा? यदि किसी का और छोर नहीं है तो क्या होगा बताएंगे? उसकी सीमा नहीं है, उसकी सीमा नहीं है। अगर किसी का और छोर नहीं मतलब उसका सीमा नहीं है। ऑप्शन नंबर बी। फिट और इंसान शब्द हैं, फिट और इंसान ये शब्द कैसे हैं? आगत हैं, तत्सम हैं, तद्भव हैं या फिर देशज हैं। बताएंगे दोस्त एक बार ये किस प्रकार के हैं? तो ये आगत शब्द हैं दोस्तों, आगत शब्द। ठीक है, अगला प्रश्न है, बर्नार्ड शॉ ने जीवन को, जीवन की उपमा किससे दी है? तो बर्नार्ड शॉ ने जीवन की उपमा एक खुली किताब से दिया है, खुली पुस्तक से दिया है दोस्तों। ऑप्शन नंबर ए सही है, खुली पुस्तक से। ठीक है, अगला प्रश्न, हम बहुत बड़ा अन्याय कर रहे होते हैं यदि किसी को लूट लेते हैं, किसी को टिकने नहीं देते, किसी के जीने का अधिकार, जीने, किसी को जीने का अधिकार नहीं देते, किसी को दुश, दुश्मनी रखते हैं। तो हम कब बहुत बड़ा अन्याय कर देते हैं? जब हम किसी को जीने का अधिकार नहीं देते। ठीक है, जब हम किसी को जीने का अधिकार नहीं देते हैं दोस्तों तो बहुत बड़ा अन्याय करते हैं। ऑप्शन नंबर सी इसका सही उत्तर है। पैसेज में लिखा हुआ था, आपने पढ़ा भी है। अगला प्रश्न तैंतीस नंबर, दिए गए वाक्य में रेखांकित जो अंश है उसको प्रतिस्थापित करने के लिए सबसे उपयुक्त विकल्प का चयन करिए। रेखांकित यहाँ पर नहीं है दोस्तों, हम बताते हैं किसके साथ रेखांकित किया गया है। यहाँ पर रेखांकित जो शब्द है आकांक्षा के साथ किया गया है दोस्त, इसके नीचे रेखांकित रेखांकित किया गया है। ठीक है, मैं आपके सुखी जीवन की आकांक्षा करता हूँ, तो आकांक्षा करता हूँ कि क्या होगा, इसको आकांक्षा की जगह क्या हम कर दें कि सेंटेंस हमारा सही हो जाए, वाक्य क्या हो जाए, बिल्कुल सही हो जाए। तो हम, मैं आपके सुखी जीवन की कामना करता हूं दोस्तों, कामना सही सुटेबल बैठ रहा है, इसलिए उपयुक्त विकल्प क्या हो जाएगा, ऑप्शन नंबर सी। क्लियर है भाई। अगला प्रश्न है, शुद्ध वर्तनी बताइए। यहाँ पर शुद्ध वर्तनी बताना है आपको, कौन सा इसमें शुद्ध है, कौन सा इसमें शुद्ध है दोस्तों। देखिए लालसा नहीं होता है, ऐसे नहीं होता है लालसा, ठीक है, लालसा होता है। शोणित दोस्तों जो है ये शुद्ध वर्तनी में लिखा हुआ है, शोणित इस प्रकार से लिखा जाता है, शोणित इस प्रकार से लिखते हैं। एक बार आप लोग भी लिख कर चेक कर लेंगे, शोणित इस प्रकार से लिखा जाता है। ठीक है, चले, गिदड़ भबकी मुहावरे का अर्थ बताइए। गिदड़ भबकी मतलब इसका जो लिखा हुआ है इसका मुहावरा है यह, तो इसका अर्थ क्या होगा? गीदड़ भबकी मुहावरा का अर्थ क्या होगा दोस्त, एक बार सभी लोग कमेंट करके बताएंगे। गिदड़ भबकी मतलब होता है झूठी धमकी देना, नहीं होता कोई आया धमकी दे रहा है तो कहते हैं गिदड़ भमकी गिदड़ भब गीदड़ भबकी मत दो, ठीक है, यानी झूठी धमकी मत दो। ऑप्शन नंबर सी सही है। अगला प्रश्न है, सम्मुख का विलोम बताइए। सम्मुख का विलोम क्या होगा? सम्मुख का विलोम दोस्तों विमुख हो जाएगा, विमुख। सम्मुख मतलब होता है आमने सामने, विमुख मतलब हो जाएगा विपरीत, इधर इधर। ठीक है, चलिए अगला प्रश्न है और लास्ट प्रश्न है, दिए गए वाक्य के किस भाग में त्रुटि है? मुझे पैसे की आवश्यकता नहीं है, मुझे पैसे की आवश्यकता नहीं है, किस भाग में त्रुटि है दोस्त बताएंगे एक बार। किस में त्रुटि नहीं है, सॉरी किस में त्रुटि है ये बताना है आपको, किस भाग में त्रुटि है यहाँ पर आपको बताना है। तो मुझे पैसों पैसे की आवश्यकता नहीं है, ठीक है, यहाँ पर त्रुटि किस में है? यहाँ पर लिखा है आवश्यकता, आवश्यकता नहीं होता है, क्या होता है? आवश्यकता होता है, आवश्यकता, ठीक है, आवश्यकता होता है दोस्तों। तो आवश्यकता में क्या है? त्रुटि है, ऑप्शन नंबर डी में। क्लियर है? तो हम लोग सैंतीस क्वेश्चन किए हैं दोस्तों, आपका स्कोर क्या रहा हमें एक बार सभी लोग बताएंगे। सैंतीस में से आपका स्कोर कितना रहा जल्दी से आप लोग कमेंट करके बता देंगे। क्लास कैसा लगा आप लोग ज़रूर बताइएगा। तो आज के लिए हम इतना ही रखते हैं, फिर मिलते हैं कल अगले प्रैक्टिस सेट को लेकर। तब तक के लिए जय हिंद, जय भारत।